हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आपका स्वागत है यूट्यूब चैनल Sarkari Job News में और हमारे ऐप का नाम है Sharp Learning. तो ये है weekly current affairs third week July 2024 के। पिछले कुछ वक्त से वीकली आपको नहीं मिल पा रहा था, तो अब मैं मतलब पुराना धीरे धीरे करके और लेटेस्ट तक पहुंच जाएंगे। अब आपको टोटल वीकली मिल जाएगा और मंथली भी मिल जाएगा, थोड़ा सा वेट कर लीजिए। तो ये थर्ड वीक का है जुलाई का, और एक एक करके हम तमाम Current Affairs लेंगे। और हाँ, इसका PDF आपको मिल जाएगा। हमारी जो ऐप है Sharp Learning ऐप का नाम है Sharp Learning, तो वहीं पर PDF मिल जाएगा। जिन लोगों ने मेंबरशिप लिया हुआ है, चाहे I S P C S या बेसिक मेंबरशिप, जिसमें railway, police, SSC, state SSC, teacher, इन सब के लिए Current Affairs की तैयारी करवाई जाती है। ठीक है, तो वहाँ पर अवेलेबल हो चुका है। तो शुरू करते हैं और सबसे पहले नियुक्ति से रिलेटेड कंटेंट लेते हैं। और क्वेश्चन होगा, संघ लोक सेवा आयोग यानी UPSC का अध्यक्ष का नाम बताएं जिन्होंने भर्ती विवाद के बीच July 2024 में इस्तीफा दे दिया था। इसका आंसर होगा मनोज सोनी। और अभी लेटेस्ट कौन है, नए नए नई जो अध्यक्ष है वो कौन है, तो वो है प्रीति सूदन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। केंद्र सरकार ने आ, अमेरिका में भारत का नया राजदूत किसे नियुक्त किया है? आंसर का विनय मोहन क्वात्रा। ये विदेश सचिव रह चुके हैं इससे पहले। ठीक है, भारतीय विदेश सचिव थे, अब अमेरिका में राजदूत बन गए हैं। अगला क्वेश्चन लेते हैं, भारत संचार निगम लिमिटेड यानी बीएसएनएल का सीएमडी किसे नियुक्त किया गया? आंसर होगा Robert Gerard Ravi. Robert Gerard Ravi इनको बनाया गया। अब इकोनॉमिक एक्टिविटी से रिलेटेड लेते हैं और उस दौरान बजट भी पेश हुआ था, तो पहले इकोनॉमिक सर्वे फिर बजट से रिलेटेड फटाफट क्वेश्चन लेंगे। क्वेश्चन हुआ है, संसद में पेश किए गए इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार वित्त वर्ष 2024-25 में देश की जीडीपी ग्रोथ रेट का क्या अनुमान है? आंसर होगा 6.5 से लेकर 7% के बीच में ये अनुमान लगाया गया है। और सवाल हो कि पिछले फाइनेंशियल ईयर यानी 2023-24 में कितना ग्रोथ रेट रहा है, तो वो है 8.2% रहा है। ठीक है, इंपॉर्टेंट बात। अब केंद्रीय बजट से रिलेटेड क्वेश्चन फटाफट लेंगे, डिटेल मैं डेली के वीडियो में बताता हूँ, ये शॉर्ट में चलेंगे हम लोग। तो क्वेश्चन यहाँ पर होगा कि केंद्रीय बजट 2024-25 में केंद्र सरकार ने कितने रुपए के आय और खर्च का लक्ष्य रखा है? आंसर होगा 48.21 लाख करोड़ रुपए। ठीक है, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने ये पूर्ण बजट पेश किया था। इससे पहले अंतरिम बजट था जो फरवरी में पेश किया गया था, उसका जुलाई में ये पेश किया गया है। तो 48.21 लाख करोड़ रुपए का ये टोटल बजट है। PDF में मैंने काफ़ी डिटेल में दिया हुआ है और उतना ही एक्सपेंडिचर भी है, खर्चा भी किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा यहाँ पर कि केंद्रीय बजट 2024-25 में वित्त मंत्री ने राजकोषीय घाटा यानी फिस्कल डेफिसिट का लक्ष्य जीडीपी का कितना प्रतिशत रखा है? आंसर होगा 4.9%। ठीक है, 4.9% अगर रुपए में कहेंगे तो ये 16.13 लाख करोड़ रुपए होते हैं।
ठीक है, अगला क्वेश्चन लेंगे हम लोग कि केंद्रीय बजट 2024-25 में रक्षा मंत्रालय को कितनी रकम यानी पेंशन के साथ आवंटित की गई है। आंसर होगा इसका 6.21 लाख करोड़ रुपए। पेंशन छोड़कर अगर हम कहेंगे तो वो 4.54 लाख करोड़ रुपए के आसपास ये होते हैं। अगला क्वेश्चन तो नहीं है, अब ये देख लेते हैं कि महत्वपूर्ण मंत्रालयों को कितना बजट आवंटित किया गया है। तो पूरी लिस्ट यहाँ पर मैं दे रहा हूँ। ये देखिए, रक्षा मंत्रालय को 6.21 लाख करोड़ रुपए, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय को 2.78 लाख करोड़ रुपए, रेल मंत्रालय को 2.55 लाख करोड़ रुपए, उपभोक्ता मामले खाद्य सार्वजनिक वितरण मंत्रालय को 2.23 लाख करोड़ रुपए, गृह मंत्रालय को 2.19 लाख करोड़ रुपए, वित्त मंत्रालय को 1.85 लाख करोड़ रुपए, ग्रामीण विकास मंत्रालय को 1.8 लाख करोड़ रुपए, रसायन और उर्वरक मंत्रालय को 1.68 लाख करोड़ रुपए, संचार मंत्रालय को 1.37 लाख करोड़ रुपए, कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय को 1.32 लाख करोड़ रुपए, जल शक्ति मंत्रालय को 98,000 करोड़ रुपए, अंठानवे हज़ार करोड़ रुपए, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय को नब्बे हज़ार करोड़ रुपए, ये कम है हालांकि। ओके, तो ये तो मंत्रालय के अनुसार हो गया। और ये जो हो गया ना, ये, ये सेक्टर वाइज हो गया, जैसे एजुकेशन में टोटल कितना खर्चा होगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के अनुसार केंद्रीय बजट 2024-25 का मुख्य विषय यानी थीम क्या रहा है? आंसर होगा उपरोक्त सभी, यानी रोजगार और कौशल प्रशिक्षण, इसके अलावा एमएसएमई और मध्यम वर्ग। ठीक है, एम्प्लॉयमेंट, स्किल, एमएसएमई और मिडिल क्लास, ये मूलतः थीम रखा गया था। अब सवाल हुआ कि बजट के दौरान 9 प्राथमिकताएं क्या बताई गई हैं, तो 9 प्राथमिकताएं ये मैं दे रहा हूं, बता रहा हूं आपको। कृषि में उत्पादकता और लचीलापन यानी productivity and resilience in agriculture, रोजगार और कौशल यानी एम्प्लॉयमेंट एंड स्किल, समावेशी मानव संसाधन विकास और सामाजिक न्याय यानी inclusive human resource development and social justice, विनिर्माण और सेवाएं यानी मैन्युफैक्चरिंग एंड सर्विसेज, एमएसएमई को बढ़ावा देने के लिए समर्थन यानी support for promotion of MSMEs, शहरी विकास यानी अर्बन डेवलपमेंट, ऊर्जा सुरक्षा यानी एनर्जी सिक्योरिटी, आधारभूत संरचना यानी इंफ्रास्ट्रक्चर और नवाचार, अनुसंधान और विकास यानी इनोवेशन, रिसर्च एंड डेवलपमेंट। तो ये जो है ना, ये 9 प्राथमिकताएं थी इस बजट के दौरान। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, केंद्रीय बजट 2024-25 में परियोजनाओं के लिए बिहार को कितने रुपए के पैकेज आवंटित किए जाने का प्रावधान किया गया? आंसर होगा थाउजेंड नाइन हंड्रेड करोड़ रुपए। ठीक है, तो इन प्रोजेक्ट्स, अलग-अलग प्रोजेक्ट्स के लिए भी ये किया गया है। अगर हम कहेंगे कि कितनी कितनी है अलग-अलग, तो यहाँ पर मैंने कुछ दे दिया है कि नई सड़क परियोजनाओं के लिए 26,000 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। इसमें पटना, पूर्णिया, इसके अलावा बक्सर, भागलपुर को जोड़ने वाले एक्सप्रेसवे और बोधगया, राजगीर, वैशाली और दरभंगा को जोड़ने वाले एक्सप्रेसवे को बनाने की घोषणा की गई है। और भी बातें जैसे बिहार के पीर पैंती, जो कि काफ़ी पुराना ये प्रोजेक्ट है, तो वहाँ पर 21,400 करोड़ रुपए की लागत से 2400 मेगावाट पावर प्रोजेक्ट भी लगाया जाएगा। बाढ़ से निपटने और राहत के लिए 11,500 करोड़ रुपए दिए जाएंगे। बिहार के महाबोधि मंदिर और विष्णुपद मंदिर को काशी विश्वनाथ मंदिर कॉरिडोर के तर्ज पर विकसित किया जाएगा। तो ये चीज़ें बिहार की रही हैं, जो लोग भी बिहार के व्यक्ति हैं जो देख रहे हैं वो ध्यान देंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, केंद्रीय बजट 2024-25 में परियोजनाओं के लिए आंध्र प्रदेश को कितने रुपए के पैकेज आवंटित करने का प्रावधान है? आंसर होगा 15,000 करोड़ रुपए। ठीक है, आंध्र प्रदेश को ये दिए जाने का प्रावधान किया गया है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, केंद्रीय मंत्री ने केंद्रीय बजट 2024-25 पेश करते हुए हर साल 20 लाख युवाओं को टेक कंपनियों में इंटर्नशिप के दौरान हर महीने कितना स्टाइपेंड देने का ऐलान किया? आंसर होगा पाँच हज़ार रुपये। पाँच हज़ार रुपये ये दिए जाएंगे। और इस रोजगार के लिए कुछ घोषणाएं भी हुई हैं, जैसे स्कीम ए के तहत सभी फॉर्मल सेक्टर में पहली बार नौकरी पाने वाले युवाओं को 3 किश्तों में 15,000 रुपये दिए जाएंगे। इस पे अनुमानित 2.1 करोड़ युवाओं को फायदा होने की उम्मीद है। स्कीम बी भी है, उसके तहत पहली बार नौकरी पाने वाले पहले 4 साल तक ईपीएफओ यानी एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड के जरिए एम्प्लॉय लिंक्ड इंसेंटिव मिलेगा और ये इंसेंटिव नौकरी पाने वाले युवाओं और कंपनी दोनों को दिया जाएगा। स्कीम सी के तहत नई नौकरी पाने वाले युवाओं को सरकार ईपीएफओ यानी एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड के जरिए 2 साल तक हर महीने 3,000 रुपये देगी। सरकार का कहना है कि इससे 50 लाख नई नौकरियां पैदा होंगी। ये सब घोषणाएं हैं गवर्नमेंट की। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और पसंद आ रहा हो लाइक बटन दबा दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन, वित्त मंत्री ने केंद्रीय बजट 2024-25 के दौरान कितने फसलों की जलवायु अनुकूल कितनी नई किस्में लाने का ऐलान किया? आंसर होगा 32 फसलों के लिए 109 नई किस्में ये ऐलान किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं और डिफेंस से रिलेटेड Current Affairs देखते हैं जुलाई के तीसरे सप्ताह का। तो क्वेश्चन होगा, सियाचिन ग्लेशियर में सेना वायु रक्षा कोर की पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? आंसर होगा सुप्रीता सीपी।
सुप्रीता सिटी, कैप्टन सुप्रीता सिटी कहेंगे। तो दुनिया का सबसे ऊंचा युद्ध क्षेत्र है सियाचिन ग्लेशियर, तो वहाँ पर वायु रक्षा कोर की पहली महिला अधिकारी बन गई हैं, वो कर्नाटक के मैसूर की रहने वाली हैं। अगला क्वेश्चन, किस इंडियन नेवी शिप को फ्लीट अवार्ड्स फंक्शन 2024 में बेस्ट शिप का अवार्ड दिया गया? आंसर होगा आईएनएस दिल्ली। ठीक है, आईएनएस दिल्ली ये 14 जुलाई को विशाखापट्टनम में जो आयोजित किया गया था एनुअल फ्लीट अवार्ड फंक्शन, उसी दौरान ये अवार्ड दिया गया है। अब स्पोर्ट्स से रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन होगा, किस खेल से जुड़े खिलाड़ी पीआर श्रीजेश ने 22 July 2024 को घोषणा की कि वह पेरिस ओलंपिक के बाद संन्यास ले लेंगे? आंसर होगा हॉकी। ठीक है, हॉकी के मूलतः वो गोलकीपर। अगला क्वेश्चन होगा, किन दो पूर्व भारतीय टेनिस खिलाड़ियों को अंतर्राष्ट्रीय टेनिस हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया और ऐसा करने वाले वो पहले एशियाई पुरुष खिलाड़ी बने हैं? आंसर होगा लिएंडर पेस और विजय अमृतराज। ठीक है, तो 20 जुलाई को यूएसए में international tennis hall of fame समारोह में उनको इसमें शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम के मुख्य कोच का नाम बताएं। आंसर होगा मनोलो मार्केज, मनोलो मार्केज। अगला क्वेश्चन, थॉमस मुलर ने अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल से संन्यास लेने की घोषणा की तो वो किस देश के लिए खेलते थे? आंसर होगा जर्मनी के लिए वो खेलते थे। ओके, और अब कुछ पेरिस ओलंपिक के कुछ क्वेश्चन लेते हैं। पेरिस ओलंपिक 2024 का आदर्श वाक्य बताएं। आंसर होगा गेम्स वाइड ओपन। क्या है? Games wide open. अगला क्वेश्चन लेते हैं कि शुभंकर क्या रहा है? आंसर होगा ओलंपिक फ्रिज। क्या है? Olympic fridge. ये फ्रिज नाम की एक टोपी थी, वही जो फ्रांस की क्रांति की प्रतीक भी रही है। ओके, आगे बढ़ते हैं और अवार्ड से रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन होगा, किस भारतीय अंतरिक्ष वैज्ञानिक को विक्रम साराभाई पदक से सम्मानित किया गया? आंसर होगा अनिल भारद्वाज। ठीक है, अनिल भारद्वाज वो फिजिकल रिसर्च लेबोरेटरी जो कि अहमदाबाद में स्थित है उसके डायरेक्टर हैं और ये अवार्ड उनको दक्षिण कोरिया के बुसान में मिला है। पैंतालीसवें committee on research space research उसके सम्मेलन के दौरान। अब विज्ञान और रिसर्च से रिलेटेड क्वेश्चन, क्वेश्चन होगा किस एंटीवायरस के एक अपडेट की वजह से पूरे दुनिया में माइक्रोसॉफ्ट की एज्योर सर्विस July 2024 में ठप हो गई? आंसर होगा क्राउड स्ट्राइक। ठीक है, एंटीवायरस ये सर्विस है क्राउड स्ट्राइक, तो वही अपडेट हुआ, उसकी वजह से इस तरह का स्क्रीन पूरा का पूरा दिखने लगा था। ओके, ये महत्वपूर्ण बात। आगे बढ़ते हैं और अब अगला क्वेश्चन लेते हैं, निधन से रिलेटेड क्वेश्चन लेते हैं। प्रसिद्ध जैविक के किसान कमला पुजारी का 20 July 2024 को निधन हो गया, तो उन्हें कौन सा अवार्ड मिला था? आंसर होगा पद्मश्री अवार्ड उनको मिल चुका था, 74 वर्ष के थे। अब अंतर्राष्ट्रीय संगठन से रिलेटेड क्वेश्चन लेंगे।
संयुक्त राष्ट्र की किस शीर्ष अदालत ने फिलिस्तीन क्षेत्र पर इजराइल के कब्जे को अवैध बताया? आंसर होगा इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस यानी आईसीजे। ये 19 जुलाई को ये फैसला सुनाया गया। कोर्ट ने कहा कि इजराइल का जो फिलिस्तीनी इलाकों पर दशकों से अवैध कब्जा है उसको जल्द से जल्द समाप्त किया जाना चाहिए। ओके, तो आईसीजे का मुख्यालय कहाँ है? The Hague, Netherlands में। स्थापना हुई थी 1945 में। अगला क्वेश्चन लेते हैं, यूरोपीय आयोग का कार्यकारी अध्यक्ष दूसरी बार किसे बनाया गया? आंसर होगा Ursula von der Leyen. Ursula von der Leyen, ठीक है, तो उनको बनाया गया दूसरी बार। अब विदेश से रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चंस ले लेते हैं और क्वेश्चन होगा इब्राहिम इस्कंदर किस देश के सत्रहवें महाराज बने हैं? आंसर होगा मलेशिया। मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर में 20 जुलाई को उनकी ताजपोशी की गई है। पाँच साल के लिए बने हैं। मलेशिया में होता है कि एक परिवार है उसी में से पाँच साल के लिए चुने जाते हैं, वही बनते हैं। ओके, मलेशिया जो है इंपॉर्टेंट देश है और उसकी मुद्रा की बात करेंगे तो मलेशियाई रिंगिट है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, रवांडा के राष्ट्रपति के रूप में चौथे कार्यकाल के लिए फिर से कौन चुने गए? आंसर होगा पॉल कगामे। पॉल कगामे, ठीक है। तो सन 2000 में रवांडा में सिविल वार की समाप्ति के बाद उन्होंने कार्यभार संभाला था और लगातार वो बने हुए हैं। अगला क्वेश्चन लेते हैं, किस पड़ोसी देश में आरक्षण के खिलाफ हिंसा हुई जिसके चलते देशव्यापी कर्फ्यू और इंटरनेट बंद कर दिया गया? आंसर होगा बांग्लादेश। वहां पर हुआ और आखिरकार बाद में वहां से जो शेख हसीना है उनको भागना पड़ गया था। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और दिवस से रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन होगा विश्व मस्तिष्क दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 22 जुलाई को। और इस बार की थीम क्या है? मस्तिष्क स्वास्थ्य और रोकथाम, मतलब बीमारी से रोकथाम, ये है इस बार की थीम। अगला क्वेश्चन, विश्व ड्राउनिंग प्रिवेंशन डे कब मनाया जाता है? आंसर होगा 25 जुलाई को मनाया जाता है। और थीम है कोई भी डूब सकता है, किसी को भी नहीं डूबना चाहिए, ये रही थीम। अगला क्वेश्चन लेते हैं, विश्व शतरंज दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड चेस डे, आंसर होगा 20 जुलाई को मनाया जाता है। 20 जुलाई 1924 में पेरिस अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ की स्थापना हुई थी, उसी को लेकर। अगला क्वेश्चन लेते हैं, विश्व प्लास्टिक सर्जरी दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 15 जुलाई को। और इस बार की थीम क्या है? थीम है प्लास्टिक सर्जरी में सर्जिकल उन्नति, नवीनतम और नवाचार और हालिया रुझान, ये है इस बार की थीम। अगला क्वेश्चन, विश्व युवा कौशल दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 15 जुलाई को। और इस बार की थीम क्या है? शांति और विकास के लिए युवा कौशल, ये है थीम। अगला क्वेश्चन लेते हैं, विश्व अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 17 जुलाई को। ठीक है, तो अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्याय दिवस भी इसको कहा जाता है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, अंतर्राष्ट्रीय नेल्सन मंडेला दिवस कब मनाया जाता है? आंसर का 18 जुलाई को, ठीक है, 18 जुलाई को मनाया जाता है। तो ये था 3rd week July का Current Affairs. इसका PDF आपको मिल जाएगा Sharp Learning जो ऐप है वहाँ पर, और मेंबरशिप प्लान भी है Current Affairs के लिए, तो आप देख सकते हैं। जिन लोगों ने मेंबरशिप लिया हुआ है या कोर्स परचेज किया हुआ है उनको मिल जाएगा, वो डाउनलोड कर पाएंगे। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।